तू ही सागर, तू ही सागर है, तू ही किनारा। ढूंढता है तो किसका सहारा? ढूंढता है तो किसका सहारा?
नमस्कार। लॉकडाउन फोर शुरू हो गया है। हमारे सामने ऐसी बात आ रही है कि अभी कोरोना के साथ जीने का हमें सोच लेना पड़ेगा। नहीं, ये बात सही नहीं है। कोरोना एक महामारी है। पूरे भारतवर्ष में, पूरे विश्व में ऐसी कई आपत्ति आती रहती है। तो हमें क्या करना है? हमें अंदर से हमारे खुद को, स्व को ऐसा बनाना होगा कि वो कोई भी महामारी के साथ नहीं, खुद के साथ जीना सीख ले। हमें एक ही वाक्य याद रखना है, कोई तो हमारे साथ जरूर है। ये कौन है? What is the way towards certitude? This is the topic for the day's talk. आज हम बहुत अनुग्रहित हैं कि AuroMaa dot O R G website पर से नियत काल से हमें लाभान्वित कर रहे हमारे श्री माँ औरोबिंदो के disciple doctor Alok Pandey ji एक बहुत अच्छी सी बात वेरी क्लियरली हमारे सामने रख रहे हैं। 15 मिनट के लिए आप आंखें बंद करके ये बात सुनिए और तैयार हो जाइए। कोई भी लॉकडाउन के लिए नहीं, खुद के लिए। हम जिएंगे आनंद से, उत्साह से, अंदर की एक शक्ति के साथ जिएंगे और आने वाले कल के लिए अभी ही स्वस्थ हो जाएंगे। All the best. I convey my regards to Doctor Alok Pandey ji and entire Shri Ma Aurobindo family. Thank you very much. Over to Alok Pandey ji.
नमस्ते। जो उथल पुथल हम संसार में देख रहे हैं उसके विषय में बहुत सारी बातें आ रही हैं, भविष्यवाणियां आ रही हैं, अ, कोई एस्ट्रोलॉजिकल प्रेडिक्शन, कोई वैज्ञानिक प्रेडिक्शन कर रहा है। और एक चीज़ हम लोगों को बताई जा रही है कि हम लोगों को इस, अ, समस्या के साथ साल दो साल जीना है।
ये एक अज्ञान की दृष्टि है, क्योंकि सच तो ये है कि जीवन का एक मूलभूत सच है जिसको हम भूल गए हैं, और ये समस्या और कुछ इस प्रकार की समस्याएँ हम लोगों को वो स्मरण कराने के लिए आती हैं ताकि हम उसका सही हल ढूंढ सकें। यदि हम समस्या को सीमित कर देंगे केवल एक, एक वायरस तक, एक माइक्रोब तक, तो हम इसका हल नहीं ढूंढ सकते। टेम्पररी हल मिलेगा, लेकिन इसकी क्या निश्चितता है कि कल के दिनों में, साल भर बाद, दो साल बाद कोई और नया जीव नहीं सामने प्रकट हो जाएगा। इसकी क्या निश्चितता है जिसकी बात कुछ लोग कर रहे हैं कि एक एस्टेरॉइड आकर धरती से नहीं टकरा जाएगा। इस, इन चीजों की क्या निश्चितता है? जीवन का एक मूलभूत सत्य है जिसके साथ हमको जीना है, ना कि तब हम उसका हल ढूंढेंगे, ना कि हमको वायरस के साथ जीना है या इसके साथ जीना है। ये चीजें तो संसार में भरी पड़ी हैं। जीवन का जो पहला क्षण, जब शिशु गर्भ के अंदर से बाहर जन्म लेता है तो बड़ा खतरनाक क्षण होता है। बाहर लोग सेलिब्रेट कर रहे होते हैं, प्रतीक्षा कर रहे होते हैं, माँ पीड़ा से गुजर रही होती है जो अकल्पनीय है, और बच्चा एक ऐसी अवस्था से गुजर रहा होता है जिसको हम कहते हैं मृत्यु से जीवन की ओर, जहाँ मृत्यु उसके पीछे खड़ी है, और अचानक वो श्वास लेता है, रोता है, और वो एक जीवन का क्रंदन होता है। मृत्यु छोड़ती नहीं है, हर क्षण उसकी सांसों के साथ घुलने मिलने की चेष्टा करती है। अगर हम देखें तो एक हेल्पलेस बेबी, हम लोग ये सब साइंटिफिक नॉलेज इत्यादि, लेकिन छोटा सा शिशु होता है जो अभी अभी जन्मा है, कितना हेल्पलेस होता है। वो कुछ भी किसी चीज के बारे में नहीं जानता, उसको डेप्थ परसेप्शन भी नहीं है, यानी वो अगर भूल से भी पास में आ जाए तो गिर जाएगा, इसीलिए पालना चारों तरफ बनाया जाता है इस प्रकार का कि वो गिरे ना। उसको ये नहीं मालूम है कि मुझे कैसे सोना है, मुझे क्या खाना है, कैसे खाना है, कुछ भी नहीं मालूम है, किंतु फिर भी वो सरवाइव करता है। अधिकांश बच्चे बड़ा होता है, एक हीरो और सीयर बनता है। क्यों? क्योंकि कोई है जो उसके साथ है, और वो जन्म के साथ नहीं है, जन्म के भी पहले, गर्भ के भी पहले वो उसके साथ है, और वो है उसकी जननी। जननी गर्भ धारण के पहले ही उसने स्वीकार किया हुआ है कि मेरे गर्भ में कोई शिशु आएगा, और जब गर्भ में होता है तो बच्चा नहीं जानता, उसका पोषण करती है। जन्म लेने के बाद बच्चा कभी-कभी खुली आँखों से उस जननी को देखता है और समझता है कि हाँ, ये मेरे साथ है, ये कोई है, मेरी केयर टेकर है। फिर धीरे धीरे वो बड़ा होता है, कभी रिवोल्ट करता है, सीखता है, सब कुछ करता है, नाना प्रकार के अनुभव। माएँ चुपचाप रोती होंगी जब बच्चे उनसे क्रोधित होते हैं, उनकी बात नहीं सुनते हैं। बहुत बाद में उसको स्मरण आता है कि सच में ये तो प्रेम था जो मुझे यहाँ तक ले आया, ये तो मानवीय जननी है।
हम क्यों भूल जाते हैं कि हम इस संसार में अकेले नहीं आए हैं? हमसे पहले दिव्य जननी यहाँ आई है। यही हम लोग जब पढ़ते हैं श्री अरविंद को, सावित्री का प्रारंभ, it was the hour before the gods away. सृष्टि के पहले कौन सृष्टि में आते हैं? मनुष्य नहीं आता है, वायरस नहीं आता है, पत्थर भी नहीं आते हैं, देवता भी नहीं आते हैं। इस संसार में सबसे पहले स्वयं जगत जननी आती है और फिर धीरे धीरे उनकी कोख से संसार, उसके नानाविध चीजें प्रकट होती हैं। अंततः मनुष्य आता है, लेकिन हम नहीं जानते हैं। इसलिए हम सदैव अनिश्चितता के संसार में जीते हैं। एक छोटा सा शिशु हो, अगर कोई उससे पूछे और शिशु बता सके कि तुम इस चीज के बारे में जानते हो, बोलेगा नहीं। उसके बारे में जानते हो? नहीं। मालूम है तुमको एक बीमारी होती जिसका नाम टीबी है? मालूम नहीं। ये होता है, ये भयानक चीज है, मालूम नहीं। संसार में सर्प है, बिच्छू है, मालूम नहीं। पूतना है, मालूम नहीं। कुछ भी मालूम नहीं। बवंडर आता है, मालूम नहीं। तो तुम कैसे फेस करोगे संसार को? तो बच्चा क्या कहेगा? अपनी अगर कह सके तो वो कहेगा ये है ना। अपनी जननी की ओर देखेगा, आँखें खोलेगा, मुस्कुराएगा और उनकी गोद में सो जाएगा। Certitude वहाँ से आता है, विज्ञान से नहीं, वैक्सीन से नहीं, साइंटिफिक नॉलेज से नहीं, क्योंकि वो तो एक सीमित चीज के बारे में है। अनिश्चितता हमारे साथ लगी हुई है, ये हम भूल जाते हैं। पहले हर एक श्वास अनिश्चित है। कौन जानता है कि कल क्या होने वाला है। एक बड़ी सुंदर सी महाभारत की कहानी है। एक दिन कहते हैं कि कोई समस्या लेकर के आया महाराज युधिष्ठिर के पास, पास सारा युद्ध समाप्त हो गया है और वो महाराज बन गए हैं। और युधिष्ठिर के पास जब बात पहुँची तो युधिष्ठिर ने कहा कोई बात नहीं है, बहुत बड़ी समस्या नहीं है, कल दरबार में आ जाएँ और कल दरबार में उसको बोल दो प्रस्तुत होने के लिए। और उस व्यक्ति ने आकर उस सज्जन को बता दिया कि आप महाराज ने कहा है कल द्वार में आप प्रस्तुत हो जाइए। भीम जो जागे हुए थे प्रहरी की तरह, उन्होंने सुन लिया। होम मिनिस्ट्री उनके हाथ में थी। उन्होंने जाकर के नगर में एक घंटा था, उसको जोर से बजाया। वो घंटा केवल एक इमरजेंसी बेल की तरह था। उसको तब बजाया जाता जब बहुत बड़ी आपदा आ गई हो या कोई बहुत बड़ी खुशी की बात हो, ताकि सब लोग आकर के उस अच्छी बात को सुने, खुशी की बात को, या अगर आपदा है तो उसका प्रबंधन हो। सब लोग उठ करके रात्रि में आ जाते हैं, क्या बात है, भीम ने घंटा बजाया है, भीम ने घंटा बजाया है। स्वयं महाराज युधिष्ठिर आ जाते हैं, द्रौपदी आ जाती हैं, अर्जुन गांडीव लेकर के ना जाने क्या संकट आ गया है।
कहते हैं, भ्राता भीम, मझले भैया, क्यों घंटा बजाया? कहते हैं, बहुत खुशी की खबर है, मैं सुबह तक प्रतीक्षा नहीं कर सकता, सबके साथ मुझे ये खबर शेयर करनी है। क्या खबर है? कहते हैं, महाराज युधिष्ठिर अमर हो गए। युधिष्ठिर कहते हैं, भीम, ये क्या अनर्गल बातें कर रहे हो? महाराज, अगर ये सच नहीं है तो फिर आपने उस व्यक्ति को किस आधार पे कहा कि कल आ जाओ, तुम्हारी समस्या का समाधान मैं कल कर दूँगा? ये तो तभी आप निश्चितता के साथ कह सकते हैं जब आप अमर हैं और आप जानते हैं कि कल आपकी मृत्यु नहीं होने वाली या इस रात में आपकी मृत्यु नहीं होने वाली। एक बहुत कठोर सत्य है, अनिश्चितता हमारे साथ लगी है। तो क्या हम भयभीत मनुष्यों की तरह जीवन जिए? आज नहीं, कल नहीं, साल, दो साल, दस साल, कोई ना कोई समस्या, आपदा तो आएगी। कभी धन की समस्या होगी, कभी जीवन की समस्या होगी, कभी नाना प्रकार की कठिनाइयाँ आएँगी, जीवन के साथ जुड़ी हैं, बच्चों की, परिवार की, नाना प्रकार की समस्याएँ हैं। और किन किन का हम अपने माइंड से इनका सॉल्यूशन देंगे? क्या मन के पास वो सक्षम भी है हल ढूँढने के लिए? एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि एक मुल्ला नसीर नसीरुद्दीन के नाम से है, वो एक बड़े जैसे होता है कार्ड में जोकर, उस तरह से फिट किया हुआ है, किसी पर भी हम डाल सकते हैं, जिस भी कंटेक्स्ट में देखना चाहें। एक वाइज मैन, तो एक वाइज मैन है, वो रात के समय एक लैंप के नीचे, किरोसिन लैंप के नीचे कुछ ढूंढ रहे हैं। तो उनका शिष्य आता है, कहता है कि गुरुजी आप कुछ ढूंढ रहे हैं, मैं भी सहायता करूँ। हाँ हाँ ढूंढो। दोनों ढूंढते हैं। थोड़ी देर बाद वो कहते हैं कि गुरुजी यहाँ कहाँ गिरी थी आपकी जो जिस चीज को ढूंढते हैं? वो कहते हैं गिरी तो वहाँ थी अंदर में, तो आप यहाँ क्यों ढूंढ रहे हैं? यहाँ प्रकाश ही इसलिए ढूंढ रहा हूँ। तो शिष्य कहते हैं कि आप वहाँ प्रकाश को ले जाइए जहाँ अंधकार है। तो गुरु कहते हैं यही तो मैं तुम्हें ना जाने कब से कह रहा हूँ, तुम मन के प्रकाश को ही प्रकाश समझे बैठे हो और वहाँ ढूंढ रहे हो समाधान जहाँ वो है ही नहीं। मेरे वत्स में यही तुम्हें समझा रहा हूँ कि प्रकाश वहाँ ले जाओ जहाँ अंधकार है, जहाँ तुम कभी गए नहीं, वहाँ प्रकाश का वह स्रोत है और उसमें जाकर के खोजो जो खो गया है, जो निश्चितता खो गई है, Certitude खो गया है, जो शांति खो गई है, पीस और सेरेनिटी खो गई है, जो जॉय खो गया है, जो हमारी खुशी नेचुरल होनी चाहिए ये अवस्था खो गई है और उनका स्थान ले लिया है भय ने, अनिश्चितता ने, चिंताओं ने। ये तुम्हें मन के स्थान पे नहीं मिलेगी। ये कुछ इस तरह की बात है कि अगर कोई व्यक्ति सब्ज़ी की दुकान में जाए और सब्ज़ी वाले से पूछे कि मेरे पास एक हीरा है, इसका मोल बताओगे? तो वो क्या कहेगा, भैया दस रुपए किलो लाओ मेरे बाट पर, हम देख लेते हैं। क्यों? मेरे लिए तो ये पत्थर का काम करेगा। तो उसी प्रकार से जब हम मन और मन से उपजे ज्ञान और उसकी परिधि में जाते हैं इसका हल ढूँढने के लिए जीवन की समस्या का, तो एक सीमित निश्चितता के साथ एक दूसरी अनिश्चितता जुड़ जाती है। और इसका उदाहरण कि आज आपने एक वायरस की समस्या ढूंढ ली, निदान ढूंढ लिया वैक्सीन या इसके ज़रिए, इसकी क्या गारंटी है कि दो वर्षों बाद एक नया पहलवान नहीं खड़ा हो जाएगा? गारंटी नहीं। अगर हम पास्ट देखें पंद्रह साल बीस साल, तो यही तो हो रहा है, एक के बाद एक। और यदि हम कालांतर में देखें पचास साल सौ साल, विश्व युद्ध, न जाने कितनी प्रकार की आपदाएँ, दैहिक दैविक भौतिक, फ्लड, सुनामीज, हम लोग काउंट कर रहे हैं। एक सुनामी आई थी एक क्षण में जिसकी किसी को अंदाज नहीं था, लोग खेल रहे थे और लाखों लाखों जीवन एक क्षण के अंदर तबाह हो गए। निश्चितता कहाँ है? निश्चितता केवल उसका एक ही पर्याय है और कोई उपाय नहीं मनुष्य के पास। यदि मन में रहेगा तो अनिश्चितता में रहेगा और ये वो स्वीकार कर सकता है कि नहीं, हम इसके आगे नहीं जाएँगे, मन की सीमाओं में रहेंगे, मन में ढूंढेंगे, मन के प्रकाश में, ये उसका चुनाव है। या वो नवजात शिशु की तरह कि मेरे आने के पहले कोई तो है जिसने इस ब्रह्मांड को कंसीव किया है, जिसने इस सृष्टि को अपने अंदर धारण किया है, कोई तो है जिसने इस सृष्टि को जन्म दिया है, या यह अचानक अपने आप एक एक्सीडेंट और चांस के द्वारा प्रकट हो गई इतनी अद्भुत सृष्टि और उसमें से मनुष्य। तो यदि हम एक क्षण को यह सोचें कि कोई तो है जो इस सृष्टि की जननी है, केवल मेरी और तुम्हारी जननी नहीं, केवल पशु पक्षियों की जननी नहीं, वो तो जड़ प्रकृति है इसकी जननी, मटेरियल नेचर है, लेकिन वह जिन्होंने प्रकृति को भी जन्म दिया है। और यदि हम उनकी ओर देखते हैं, और यही हम श्री अरविंद श्री माँ के जीवन में देखते हैं कि पूरे सौ वर्ष कितनी अनिश्चितताओं से मनुष्य गुजरा, पिछली शताब्दी कितनी भयानक थी, भीषण थी, लेकिन उसमें उसने नेविगेट किया। तो हमें उनकी ओर जब देखेंगे तो फिर हमें कोई पीड़ा, कोई कष्ट, कोई चीज नहीं सता पाएगी, कोई अनिश्चितता हमारे लिए शब्द समाप्त हो जाएगा। इवन हमारी अपनी सीमाएँ टूट जाएँगी। तुलसीदास ने कितनी सुंदर बात कही है, राम सो स्वामी कुसेवक मोसो। हे प्रभु, आप जैसा स्वामी और मेरे जैसा कुसेवक नाना प्रकार की कठिनाइयों से भरा हुआ, यदि मैं अपनी ओर देखूँ तो मेरे लिए कोई आशा नहीं है, लेकिन आपकी कृपा की ओर देखूँ तो किसके लिए आशा नहीं है।
कुछ समय पूर्व एक, कुछ दिन पहले एक व्हाट्सएप आया था कि पर्सपेक्टिव में देखो चीजें। क्या पर्सपेक्टिव थी? पिछली शताब्दी को देखो, विश्व युद्ध हुआ, स्पेनिश फ्लू हुआ, इतने लोग मरे, उतने लोग मरे, ये घटनाक्रम हुआ, ये भयानक भीषण कांड हुआ, विभीषिका हुई, उसके मुकाबले ये कुछ नहीं है। तो मेरे अंदर एक भाव जगा जो मैंने शेयर भी किया किसी के साथ। हाँ, ये सब हुआ, लेकिन उस समय हम श्री माँ का साक्षात दर्शन कर सकते थे। ये भी एक पर्सपेक्टिव है कि इन सब विभीषिकाओं के बावजूद भगवान का साक्षात दर्शन इस भौतिक देह में। अब हमें उस क्षण की प्रतीक्षा करनी है जब फिर से एक बार इस धरती के ऊपर हम साक्षात जगत जननी श्री माँ श्री अरविंद, इनका उनके स्वर्णिम देह में, सुप्रामेंटल देह में और स्वयं सुप्रामेंटल आँखों के द्वारा उनका दर्शन करके हम कृतार्थ हो सकें और धन्य हो सकें। और उस दिशा में जाने के लिए मन का ज्ञान सहायक नहीं है, हमको उनको पहले अपने अंदर ढूंढना है। उस जगत जननी माँ को जिन्होंने इस सारी सृष्टि को जन्म दिया है, उनको ढूंढना है हमारे अंदर। और जब हम उनको ढूंढेंगे, जितना अधिक उनसे जुड़ेंगे, तो हमारी डिक्शनरी से ये शब्द जैसे भय, असंभव, ये सब वाइप आउट हो जाएँगे, इनके ऊपर कालिक पुज जाएगी और उसकी जगह श्रीमद् भगवत गीता का वह सत्य सामने प्रकट होने लगेगा जो श्री कृष्ण प्रकट करते हैं, योग क्षेम वहाम्यहम, कि वे लोग जो मुझ पर आश्रित हैं, वे लोग जो मेरी उपासना करते हैं, उनका कार्य संभार स्वयं मैं अपने ऊपर लेता हूँ। और जब भगवान स्वयं अपने ऊपर भार ले लेते हैं तो हमें किस बात की चिंता? तो हमें क्या करना है? फिर से केयरलेस लाइफ लीड करनी है? नहीं, हमें इस दिशा में नहीं देख करके भगवान की ओर हम कैसे जाएँ, उनका कार्य कैसे करें, उनसे प्रेम कैसे करें, उनके बारे में और कैसे जानें, उस दिशा में जाना है। अपना कार्य करना है, ये हमारा कार्य है। भयभीत होकर के इधर उधर घूमना, ये न्यूज़ देखना, वहाँ पे होप रखना, ये वैक्सीन बन जाए, वो डॉक्टर कुछ अनाउंस कर दे, यहाँ नहीं देखना है। यहाँ तो सारा संसार देख रहा है, हमें वहाँ देखना है जहाँ इस समस्या का ही नहीं, हमारी सब समस्याओं का परमानेंट सॉल्यूशन है। और वो सॉल्यूशन है दिव्य ज्ञान, दिव्य शांति, दिव्य प्रकाश, दिव्य प्रेम, दिव्य कृपा, एक शब्द में भागवत उपस्थिति। नमस्ते।
तू ही सागर, तू ही सागर है, तू ही किनारा। ढूंढता है तो किसका सहारा? ढूंढता है तो किसका सहारा?